तो फ्रेंट इस टूटोरियल में हम जानेंगे कि हम किस तरह से यूनिट ओफ मिजर्मेंट को चेंज कर सकते हैं फस्ट और फॉल आप यहाँ पर फाइल मेन्यू पर क्लिक करेंगे देन आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे डॉक्यूमेंट सेटप यहाँ कीबोर शॉटकट कर भी यूज़् कर सकते हैं और कंट्रोल पी इसके लिएवा अगर आप यहाँ पर कंट्रोल पैनल पर आते हैं तो यहाँ पर भी आपको एक बटन मिलता है डॉक्यूमेंट सेटप का आप इस पर क्लिक करके भी document setup window को open कर सकते हैं आप देखेंगे कि document setup window आपके सामने open हो गई है जहाँ पर आप देख सकते हैं units में अभी जो unit of measurement है वो set है pixels में अगर आप इसे change करना चाहते हैं तो आप इस drop down बटन पर क्लिक करके unit of measurement को points, picas, points, picas, inches, millimeters, centimeters means अपनी need के according आप इसे change कर सकते हैं suppose अगर आप यहाँ पर select करते हैं points and then click on ok तो आप देखेंगे कि जो आपका ruler है वो points में change हो जाएगा आप देख सकते हैं इसके अलावा अगर आप यहाँ पर horizontal या vertical ruler के उपर अगर आप right click करते हैं तो यह pop-up menu आपके सामने display होता है आप देखेंगे कि हमने points unit set की थी तो इसलिए हमें यहाँ पर यह points display कर रहा है बट अगर आप यहाँ पर अपने unit of measurement को inches में measurement करना चाहते हैं तो आप यहाँ से करेंगे inches तो आप देख सकते हैं कि जो आपका ruler है वो आप inches में change हो गया है now again right click on ruler similarly अगर आप unit of measurement centimeters में करना चाहते हैं तो आप यहाँ से select करेंगे centimeters तो यह आपके ruler को centimeter unit में change करता है जैसा कि आप देख रहे हैं तो इस तरह से आप easily unit of measurement को change कर सकते हैं Thank you